Good morning guys, welcome to our channel Day Trader for Beginners DT4B। तो आज हम अपनी सीरीज में बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर के आए हैं आपके लिए। आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि हैशटैग वन मीन्स सबसे पहली सीरीज की सबसे पहली वीडियो है। इस सीरीज में मैंने काफ़ी चार्ट पैटर्न्स को स्टडी करके ये पैटर्न्स आपके लिए निकाले, चार्ट पैटर्न्स आपके लिए निकाले हैं जो आपकी Trading में आप इंट्राडे हो, सिंगल Trading हो या Swing Trading हो, पोजीशन Trading हो या Investing हो, उसके अंदर में आप किस तरीके से प्रॉफिट बना सकते हैं और कैसे रख सकते हैं। मैंने काफ़ी सेवरल चार्ट्स देखे उस पैटर्न को समझाने के लिए, राइट। तो let's go guys, don't waste your time in my. तो right now we will start a video. Second, the first is my pattern called to be the pattern connect the chart phases. Chart phases breakout are the trigger from the new phases. कहने का मतलब है पहले डाउन ट्रेंड, जब पहले डाउन ट्रेंड गया, देखो डाउन ट्रेंड जा रहा है, higher high, higher, lower high, lower high, lower high, lower high, right, great confirmation, and then lower low, lower low, lower low and then lower low, right. ये हो गया अपना लोअर लो, लोअर लो का ऐसे ऐसे, जैसे इसने लोअर लो को तोड़ा तो मीन्स क्या समझ गए आप कि ट्रेंड चेंज हुआ। जैसे इसने लोअर हाई को तोड़ा, यहाँ तोड़ा, यहाँ कंफर्मेशन मिल जाती है कि आपका ट्रेंड हो गया अब। ना you are take a any entry, कोई भी एंट्री लेना, बट आप बाय करेंगे और ऐसी सिचुएशन में आप सेल करेंगे। तो हम क्या करते हैं, जो सबसे छोटा लोअर लो होता है ना, सबसे मतलब one first lower low, second lower low, third lower low and fourth. Fourth को हम ऐसे सपोर्ट लेते हैं, रेसिस्टेंट बनाते हैं लोअर, लोअर लो थ्री को। जैसे लोअर लो थ्री कटता है हमें पता चलता है अप ट्रेंड में आ चुका है, बट हम कंफर्मेशन लेने के लिए lower sorry higher low, higher low four का यूज करते हैं, फोर या थर्ड का यूज करते हैं। जैसे ही ब्रेकआउट देगा उसी time you see that how much, how much you have. Means if I am buy is this point is seven hundred, seven, seven thousand two hundred, तो ये कहाँ तक गया, सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड तक गया। और गाइज ये ना सोचें कि ये चार्ट जो है वो डॉलर्स का है, राइट, ये डॉलर्स का चार्ट है। तो डॉलर का चार्ट का मतलब समझ रहे हो, ये, अ, है एक एन, नेक्स्ट का चार्ट है, next hundred means US hundred currency का चार्ट लिया हुआ है, जिसमें जो ये साइड दिख रहा है ये डॉलर्स में, मतलब almost six hundred dollars, almost six hundred dollars का trade है आपका ये ब्रेकआउट। मतलब आप इंडियन trade में भी ढूंढ सकते हो, ऐसी बात नहीं, बहुत इजी होते हैं इसे ढूंढना। आपको lower low, lower low, lower low, higher lower high, lower high, lower high, अगर लोअर लो को कर, तोड़ कर निकल गया, देखो पहला लोअर लो से छोटा बना, दूसरा, तीसरा, दूसरे से छोटा बना, चौथा इससे छोटा। अब लोअर लो कहीं ना नीचे होना चाहिए फाइव, बट ये नहीं कटा, ऊपर चला गया। तो इसका मतलब क्या है कि ट्रेंड चेंज हो गया है। तो ये मैं ऑलरेडी अपने प्राइस एक्शन की सीरीज में ऑलरेडी बता चुका हूँ, वो आपको पता ही है। अगर आपने नहीं देखी है तो आई बटन में जाकर के, या तो आई बटन में नहीं तो आप मेरे चैनल पे जाकर के प्राइस एक्शन स्ट्रेटेजी देख सकते हैं। नेक्स्ट की बात करेंगे, कभी कभार क्या होता है ना कि आपका जो ट्रेंड है वो ट्रेंड कंटिन्यू करता है। कैसे? Lower higher high is higher high, sorry lower high one, lower high two, lower high three, lower high four, right. ऐसे ही first lower low one, lower low two, lower low three and lower low four. क्या होता है ना कि ऐसे जब टच किया है ना तो हमें एक बार दोबारा टच करके वहीं से बाउंस बैक होता है, तो हमें लगता है कि शायद हो सकता है ये है पैटर्न कनेक्टर। कनेक्टर का समझते हो? कनेक्टर का मतलब होता है कि पैटर्न को कनेक्ट करना, means first time, two time, three time, either to be ये ऊपर दोबारा जाएगा या तो ये फॉल्स होता है, हमेशा ये नीचे जाता है। ऐसा हो सकता है? नहीं, ये भी फॉल्स हो सकता है। आपको फिर देखना है, जैसे यहाँ ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देते कहने का मतलब है कि ट्रेंड अभी भी डाउन है जब तक ये पैटर्न कनेक्टर की लाइन को ब्रेकआउट नहीं करता, राइट। ये चीज़ समझ में आ गया। देखो ये सेवरल वीडियोस आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे, ऐसी बात नहीं है, बट इस तरीके की एक्सप्लेनेशन है, इस तरीके की, क्योंकि देखो मैंने आपके प्राइस एक्शन में already lower low lower high बता चुका हूँ। अगर आपको पता होगा ना तो आप इस चार्ट पैटर्न को तो आप बोलोगे सर ये तो बहुत ईजी चार्ट पैटर्न है, हम तो ईजिली आइडेंटिफाई कर लेंगे, राइट। वही चीज़ तो सेकंड आपको पता चल गया कि डाउन ट्रेंड में आपको कंटिन्यूएशन का पता चलती है जब आपका पैटर्न कनेक्टर ब्रेकआउट होता है, राइट। नेक्स्ट थर्ड आता है अपना कि जब हम horizontal, horizontal many touch in the single horizontal line. अब ये जो लाइन थी ऐसे कहते हैं शेयर था अपवर्ड, ठीक है, बाय सिचुएशन में था, इसे जैसे ब्रेकआउट किया वैसे ही सेल पोजीशन में आ गया shorter period of a time, ठीक है। मैं इंट्राडे लेके चल रहा हूँ मैं आपके लिए, ठीक है। अब हुआ क्या, ये ब्रेकआउट ये गया first time, then second time, then third time, and थोड़ा ऊपर आने की कोशिश किया, ब्रेकआउट दिया, इधर छोटा सा ब्रेकआउट दिया। आप देख सकते हैं मैंने one time, two time, three time, right. मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ वन टाइम ये एरो दिख रहा होगा, one time, two time, three time. जैसे इसने ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट करते दोबारा रिट्रीस, रिटेस्ट किया, रिट्रेस करने के बाद में वो दोबारा आप देख सकते हो कितना ज़्यादा डाउनफॉल देखने को मिला है। इससे इस पैटर्न बोलते हैं हॉरिजेंटल, मतलब एकदम शेयर जब एकदम पीक पे पहुंच जाता है ना, पीक पे पहुंचेगा वो तीन डुबकी मारेगा, एक दो तीन चार पाँच, वो आठ नौ भी मार सकता है, ऐसी बात नहीं है। फिर इस हॉरिजेंटल लाइन को हम मैक कर देंगे, अगर इधर से नीचे ब्रेकडाउन कर गया तो ट्रेंड ऑटोमेटिकली चेंज हो जाता है, ठीक है। ये चीज़ आप देख ही सकते हैं। तो ये बहुत ईजी है, अगर आपको फिर भी ना समझ में आए तो इस वीडियो को आप एक बार और देखेंगे और अपने Trading पैटर्न्स को देखेंगे, प्रीवियस पैटर्न्स को देखकर कि अगर ये मार्केट में, लाइव मार्केट में इंट्राडे में खेलते हो ना, इंटरेस्टिंग बनता है भाई, बहुत इंटरेस्टिंग। आप अपना वन इस टू थ्री का भी रिस्क रेशियो रख सकते हो, बट इसमें आपको मास्टरी होनी चाहिए, और ये इसमें मास्टरी अगर होगी तो ही। और ये डेली पैटर्न्स नहीं बनते हैं, ये डेली पैटर्न्स बनते हैं पर हर एक share में डेली नहीं बनते। आप पाँच share ले लो, पाँच share ले लो, अब पाँच share में, पाँच share में कभी कभार होगा कि एक बार फर्स्ट वाले में मिले, दो बार मिले, बट कभी कभार होगा आपको किसी में नहीं मिलेगा, क्योंकि market के ऊपर डिपेंड करता है कि वॉलेटिलिटी कितनी स्ट्रांग है, क्योंकि ये, ये वॉलेटिलिटी के ऊपर होता है। पहले सेलर्स आए, फिर बायर बढ़ गए, सेलर्स आए, बायर बढ़ गए, सेलर्स आए, एंड देन सेलर्स ले ही गए। समझ में आ गया ये चीज़ का? आई होप मेरे को अब समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट अब बात करते हैं जो पैटर्न्स होते हैं वो रेंज में चलते हैं, range on the both sides, breakout trigger the. अब देखो इसमें देखोगे कि अगर मैं एक यहाँ भी लगा दूं, यहाँ भी लगा दूं, तो अगला चांस मेरा यही होगा, मूव यही होगा। अगला चांस हर बार मेरे को ये टच हुआ और ऊपर गया, टच हुआ ऊपर गया, टच हुआ। अब मेरे को ये लगेगा ना कि ऊपर जाएगा दोबारा, तो लोग क्या करते हैं कंफ्यूज होकर के यहाँ बाइंग स्टार्ट कर देते हैं, और देखो फिर ब्रेकआउट हो गया, अब सेल हो गया। तो डिसीजन कौन सा सही था? अब यहाँ चीज़ होती है जब ऐसे आ जाती है ना, तो अब देखो जब ये share इस साइड है, इधर खड़ा हुआ है, इधर खड़ा हुआ है, इधर खड़ा हुआ है, तो यहाँ जब खड़ा होता है, जब हम सोच सकते हैं कि ब्रेकआउट नीचे नीचे जाएगा दोबारा share है ब्रेकआउट। अगर ब्रेकआउट करता है तो ट्रेंड ऑटोमेटिकली चेंज होता था। कैसे, अब अगले वीडियो में दिखाता हूँ मैं। फर्स्ट है many touch, one time, two time, three time, four time and two time ऊपर, two time, two time and time आते ही आप देख सकते हो किस तरीके से ब्रेकआउट किया, और ब्रेकआउट करते आपने एंट्री यहाँ बनानी थी और आपको फिर बहुत ही अच्छा प्रॉफिट मिल सकता था। आप ऐसे पैटर्न्स पे अगर अपना Trading प्लेटफॉर्म्स अगर लेकर के चलते हो, Trading प्लेटफॉर्म लेकर चलते हो, तो अपना risk and reward one is to three maximum रख सकते हो, ठीक है। एक रुपये गंवाने के ऊपर तीन रुपये कमा सकते हो आप, प्रॉफिट आपका दो रुपये, ठीक है। ये चीज़ आप सोच के लीजिए, ये ऐसे समझ में आ गई, क्योंकि इस पैटर्न को समझा दिया तो इस पैटर्न को समझाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, राइट। नेक्स्ट अब क्या होता है कि ट्रायंगल पैटर्न, मैं one of my favourite pattern, ये इंडियन महिंद्रा एंड महिंद्रा के अंदर में मैंने लिया था वन डे के चार्ट में। ये share ऐसे आया, टच किया इधर, कंसोलिडेट करके ऊपर गया, देन दोबारा कंसोलिडेट करके ऊपर गया, देन कंसोलिडेट के ऊपर गया। अब क्या बोलेंगे सर, अब तो महिंद्रा एंड महिंद्रा का आपने लाइव चार्ट दिखा, ये लाइव है गाइस, ये लाइव है, अभी चल रहा था उसी टाइम लिया है मैंने, लाइव है। और आप देख सकते हो कि अब अगर इसने ब्रेकआउट कर दिया ऊपर के साइड तो ये बाय कंडीशन बना देगा ट्रायंगल पैटर्न। अगर अब लोग क्या सोचेंगे दोबारा इधर आएगा, दोबारा आएगा। अगर जो ट्रायंगल पैटर्न बनाना सीख सकता है ना, वो कोई भी market में पैसा कमाने से रुकेगा नहीं, राइट। ये चीज़ समझ में आती है मेरे ख्याल से। वापस आए and then bounce back, right. अब ये इनमें से कौन सा हो सकता है अपकमिंग डेज में आपको पता चल जाएगा। आप महिंद्रा एंड महिंद्रा में आपको टाइम दिखा देता हूँ। अभी अपना टाइम क्या चल रहा है, मेरा टाइमिंग चल रहा है अभी, आ, आज डेट है अपनी ऑलमोस्ट, मैं आपको डेट बता देता हूँ, डेट है आज 26 तारीख की, ठीक है, 26 मई चल रही है, 26 मई 2020 की ये वीडियो है, शूट कर रहा हूँ मैं। इस वीडियो को मैं शूट कर रहा हूँ, तो आप अपकमिंग मान लो वन वीक के बाद देख लेना, मतलब फर्स्ट ऑफ जून या सेकेंड ऑफ जून या फर्स्ट वीक ऑफ जून देखेंगे तो आपको इस ट्रायंगल पैटर्न का असली रीज़न पता चल जाएगा, राइट। इतने आपको ये वीडियो आप देखोगे तो शायद ये वीडियो के बाद में आपको अच्छे से आराम से समझ में आएगा, ठीक है, ट्रायंगल पैटर्न। तो मैं आपको इसलिए वॉश कर देता हूँ दोबारा कि आपको पता रहना चाहिए कि मेरा कैसे बनाया और कैसे नहीं, ठीक है। हम सिर्फ ऑब्वियस पॉइंट्स लेते हैं, जो टचिंग पॉइंट्स होते हैं उन्हीं को बनाते हैं, और ट्रेंड लाइन नहीं बनानी आती तो आप हमारी trend line how to read a chart को आप पढ़ सकते हैं, राइट। अब क्या होता है ना कि जो प्रो लोग होते हैं, लाइक प्रोफेशनल्स लोग होते हैं, वो क्या करते हैं कि हमारे पैटर्न्स की कंटिन्यूएशन देखते हैं, क्योंकि ना यहाँ से मैंने बाय किया है फॉर एग्जांपल, बॉटम और हाई ना मेरे हाथ में है ना ही आपके हाथ में है। अगर है तो आपसे बड़ा भगवान कोई नहीं Share market में, और मेरे से बड़ा भगवान कोई नहीं अगर मेरे पास में। तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि मैं हमेशा बीच से खरीदता हूँ कि either to be a loss half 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 और to be a profit half half half, ठीक है। तो ये मेरे लिए सेटर्स रहता है क्योंकि मैं एवरेज लेकर के चलता हूँ। अगर लॉस होगा, अगर मेरा हाई इस कैंडल का दो रुपये है और लॉ अगर लो मेरा एक है तो मैं पॉइंट वन पॉइंट फाइव से खरीदना प्रेफर करूंगा, पॉइंट फाइव का लॉस लेकर के, क्योंकि अगर मैंने दो रुपये पे खरीदने की कोशिश करा तो क्या पता वो share तीन पे चला जाए, तो फिर खरीदने का कोई फ़ायदा नहीं रह जाएगा। समझ रहे मेरी बात? क्योंकि टॉप से खरीदना और बॉटम पे जा कर के <laughs> सेल आउट करना एक तरीके से वो तो एक वो हो जाते हैं ना कि ठीक है इस बार हमारा लक नहीं बना, अगली बार देखेंगे, वो तो गैम्बलिंग स्ट्रैटेजी होगी, राइट। तो ये क्या होता है कि जो ट्रेंड कंटिन्यूस सेटअप होता है, प्री, प्री ब्रेकआउट होता है और बिल्डअप हैपन कैसे। अब देखो पहले ऊपर क्या share, दोबारा रीटेस्ट किया है share को। अब लोग क्या करते हैं ना, जब रीटेस्ट करते हैं ना, रीटेस्ट किया तो लोगों को लगता है either to be a come backward. क्यों? क्योंकि उन्होंने एक ये लाइन यहाँ भी बना रखी है, अगर इसे ब्रेकआउट कर दिया तो trend will be the continue, up trend है, ऊपर गया, ये इधर थोड़ा सा पॉइंट ले लेते हैं, इधर इधर टच किया, वापस आया, आप एक पॉइंट इधर रख लो, वापस टच किया, या तो ब्रेकआउट करेगा तो आप सेल करो, अगर ब्रेकआउट फिर इसने ऊपर कर दिया, अभी देख सकते हो कंसोलिडेट एरिया आया, काफी share ऐसे कंसोलिडेट रहा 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 रहा, either to be come back to this point, but ऐसे नहीं आया, इसने अपवर्ड किया और फिर आप देख ही सकते हो कि अप ट्रेंड में किस तरीके से share ऐसे जाता है, यूं, देन रीटेस्ट, फिर ब्रेकआउट, देन रीटेस्ट, फिर ब्रेकआउट, देन रीटेस्ट, फिर ब्रेकआउट, और ये ब्रेकआउट लेवल्स होते हैं, ये ब्रेकआउट लेवल्स होते हैं, तो आपको इन्हीं लेवल्स पे डिपेंड रहना है, राइट। समझ में आ गया? आपको हमेशा इस पॉइंट पे एंट्री लेनी है, इस पॉइंट पे एंट्री लेनी है, तो यही चीज़ मैंने आपको समझाया है। प्रॉपर ब्रेकआउट देखो, प्रॉपर ब्रेकआउट का मतलब होता है ये कैंडल है, एक कैंडल ऐसे बन रही है, एक कैंडल ऐसे बन रही है, एक कैंडल ऐसे बन रही है और एक कैंडल ऐसे बन रही है। तो proper breakout will be fourth candle, not a first three candles, right.
तो ये चीज़ समझ में आ गई, ये पैटर्न आपको समझ में आ गया। अगर ऐसा पैटर्न दिखता है तो कंटिन्यूस पैटर्न होता है। बुल में दिखे, बियर में दिखे, तो वो आप पे डिपेंड करता है कि आपको सेल के टाइम पे देखना है। क्योंकि देखो अगर कंटिन्यूस पैटर्न है और अगर आप कंटिन्यूस पैटर्न के अंदर में सेल करोगे ना भैया, बाय करोगे, अपोजिट जाओगे तो आपके लिए बहुत नुकसान हो सकता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट, अभी मूविंग एवरेज में यूज़ करता हूँ तो मूविंग एवरेज का मैंने बहुत अच्छा सा यूज़ करता हूँ 200 का। ये मेरा सीक्रेट लेवल होता है और मैं सीक्रेट लेवल बहुत ही कम लोगों को बताता हूँ। जब क्या होता है कि हमें पता है कि जो मोमेंटम होता है ना, मोमेंटम होता है वो हमारे को बताता है मूविंग एवरेज, राइट, प्राइस का मोमेंटम। तो ये मूविंग एवरेज से ऊपर है तो बाय पोजीशन बन रही थी। बाय बनने के बाद में कंसोलिडेट हुआ, काफ़ी टाइम तक कंसोलिडेट हुआ, either to be going back to the base और either to be back to the bottom line. But इसने बॉटम लाइन को टच करने की कोशिश की थी, बट ये वापस ऊपर रिट्रेस्ट हो गया। तो मैंने जैसे ये ब्रेकआउट किया उस टाइम मैंने थोड़ा सा अमाउंट कमाने की कोशिश की तो और मैंने कमाया भी, राइट। मैं इस लाइक बोल रहा हूँ आपको, मैंने ये नहीं बोला कि मैंने कमाया नहीं कमाया। अभी देखो share ऊपर गया, मैंने आपको हमेशा बोला है कि share ऐसे ब्रेकआउट के ऊपर जाते हैं, ब्रेकआउट के ऊपर ऊपर जाते हैं। अभी ब्रेकआउट हुआ ही नहीं तो ये नीचे चला गया, तो मीन्स अब ट्रेंड कहीं ना कहीं स्मॉलर आ रहा है, पर हमें मूविंग एवरेज तो बता रहा है कि हमें बाय करना है। Share इस पर घुस सकता है, घुस चुका है, one time touch, two time touch, up one two touch, right. अब share ऐसे टच करके यहाँ आ गया। अब लोगों को लगेगा जैसे एक बार ऐसे आया था तो ये दोबारा ऊपर उठने की कोशिश करेगा। ब्रेकआउट दिया, टू टाइम ब्रेकआउट दिया, आपके ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट दिया और आपके मूविंग एवरेज को ब्रेकआउट किया। तो then you how much you get, almost thousands of dollars in the within one trade, right guys. ये इस पैटर्न को समझ में आया। ये पैटर्न हमेशा हायर हाइस पे बनता है, मतलब एकदम टॉप ऑफ द कैंडल, मतलब ऐसे बनता है ये, यूँ one two three four touch and moving average is going down and then ये वाला आपने पैटर्न मैंने आपको दिखाया था ना, ये वाला पैटर्न, ये वाला सेम पैटर्न है, बट आप इसमें मूविंग एवरेज का यूज़ कर लोगे तो आपको सेम पैटर्न समझ में आ जाएगा। इसमें मूविंग एवरेज अगर आप यूज़ कर लोगे उस पैटर्न में तो वो इसका थोड़ा सा, ये इसका एडवांस वर्जन है। इसका अगर देखोगे तो ये, ये वाला है ना, ये थोड़ा सा ईजी वर्जन। अगर आप इसी को देख लोगे ना, इस सेवन्थ जो चार्ट है वो आपका एकदम ही एडवांस वर्जन का चार्ट है। अगर आप एडवांस वर्जन की Trading, मतलब आप रिस्क ही नहीं लेना चाहते, सर मेरा पैसा डूबे ही नहीं, तो दो टाइम की कंफर्मेशन आपको बेस्ट कंफर्मेशन मिल जाती है, राइट गाइस। तो आप इस चीज़ को देख सकते हो। तो आगे बढ़ते हैं without any feel, sorry, eighth पे, एट्थ हमारा चार्ट बोलता है head and shoulder pattern. As we know that head and shoulder pattern क्या होते, कैसे होते हैं, एक लाइन होगी, सबसे पहले लेफ्ट शोल्डर, मतलब अपने हाथ पर ध्यान रखो, मेरा लेफ्ट, लेफ्ट हैंड, मेरा सर और राइट हैंड, पूरा आदमी बन गया। अब क्या होता है, अब लोग बोलते हैं कि चार बनते हैं, ऐसे नहीं हेड शोल्डर होता है तीन बार, क्योंकि मेरे दो हाथ है तो एक राइट, एक लेफ्ट में, एक राइट में, लेफ्ट राइट और मेरा हेड, राइट, और देन ब्रेकआउट। तो अब सेम ऊपर देखो, is one arrow is that, the one arrow is that, is the left, left, ये this is my left shoulder, this is my head, this is my right shoulder. Breakout, breakout करने के बाद में मैंने हमेशा बोला है कि एक बार share वापस इसी लेवल को टच करेगा, ब्रेकआउट नहीं करेगा, टच करेगा और वापस आएगा, राइट। टच किया इसने और देन फिर देख सकते हो। और फिर एक टाइम आता है जब बार बार एक ही लेवल पे टच करता है, हायर हाइस बनाता है। मैं दिखाता हूँ, दोबारा बताता हूँ। इसमें हेड एंड शोल्डर के अंदर में लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि अगर कोई स्विंग मार्केट करता है तो आपको कब तक अपने पैसे को होल्ड करके रखना चाहिए। रिट्रेस करेगा हाई, देखो अब ट्रेंड चेंज हो चुका है, हायर जैसे हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनता है तो क्या होता है कि ना कंटिन्यूस में बनता है, कभी कभार उसमें बनता है। तो आपको कंफर्मेशन लेनी है कि आपको क्या trade कब लेना है, higher sorry lower high lower low, lower high lower low, lower high lower low. अब ये देखो पहला लोअर हाई, अब पहले लोअर हाई लोअर हाई को मिला लो, lower high lower high lower high को ट्रेंड लाइन बना लो। अगर लोअर हाई को ब्रेकआउट कर दिया उसे ट्रेंड, ट्रेंड हो जाएगा positive, then you got to be a buy situation, not to be a sell situation, right guys. ये चीज समझ में आ गया। तो हेड एंड शोल्डर के अंदर में वेरियस ट्रेंड स्टेजेस बनते हैं, मैंने आपको दिखा दिया। ट्रेंड स्टेजेस का मतलब है ये left shoulder, right shoulder, left shoulder, head, right shoulder and फिर ये। और याद रखना यार, अब ऐसे तो होगा नहीं, लेफ्ट शोल्डर राइट शोल्डर फिर हेड, ऐसे तो नहीं होता, बॉडी खराब हो जाएगी। बॉडी के अकॉर्डिंग ये एक तरह की ह्यूमन बॉडी के अकॉर्डिंग बनाया गया है, राइट। अब क्या होता है, जो मैंने अभी आपको बताया कि हेड एंड शोल्डर क्या करते हैं, पहले तो ये मूव डाउनवर्ड है, देन अपवर्ड भी गया ना। अब क्या होता है कभी कभार head and shoulder continuous pattern भी बनाता है आपके लिए, ठीक है। ये एडवांस लेवल है। Share ऑटोमेटिकली आप देख सकते हो काफी टाइम तक डाउनवर्ड रहा है, राइट। ये थर्टी मिनट कैंडल से चार्ट है, अगर आप इंट्राडे trade कर रहे हैं forex में या किसी में तो आपको बहुत इंटरेस्टिंगली आपको पता चलेगा कैसे आपको क्या कहते हैं। देखो मैंने आपको बताया share एक बार ऊपर जाएगा, फिर ऊपर जाएगा, देन ऊपर जाएगा, तीन बार ऊपर जाके नीचे आ जाए तो समझ जाना हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा है। अगर ब्रेकआउट करते हो उस लेवल को तो दोबारा रिट्रीट करेगा, रिट्रीट करने के बाद में ये नीचे गिरेगा, ठीक है। हायर हाई हायर लो बनाना चाहिए, ठीक है। अब आपका लोअर लो, लोअर हाई और हायर लो बना गया तो अगला कहीं ना कहीं यहाँ बनना चाहिए, यहाँ मान लो, पर ये लोअर लो इससे नीचे बनना चाहिए, ट्रेंड यहीं से चेंज हो गया, ठीक है। या तो आप ट्रेंड ब्रेकआउट के बाद एंट्री ले लो, या ब्रेकआउट के एंट्री के बाद नहीं लेना तो आप इस ब्रेकआउट के बाद लो। क्या वो करते हैं ना, कुछ लोगों को क्या करते हैं कि ये पैटर्न्स नहीं बनाते, वो इंडिकेटर के थ्रू चलते हैं और बोलते हैं कि हमने ऐसे पैटर्न बना के करें। कभी ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि अगर इंडिकेटर ऐसे पैटर्न्स के ऊपर कभी भी आपको वो नहीं देगा, कभी भी। ये, ये सिर्फ प्रो लोग यूज़ करते हैं ये पैटर्न्स, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं भी यूज़ करता हूँ कभी कभार पैसे कमाने के लिए, और कभी कभार मैं इसमें कमाता भी हूँ, और स्टॉप लॉस भी कभी कभार हिट होता है, बिकॉज हमेशा इस के ऊपर हम डिपेंड नहीं कर सकते, हम थोड़े और चीज़ों पर भी डिपेंड करता हूँ मैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, राइट। मैं आपको धीरे धीरे रिवील करूँगा कि मैं किस किस चीज़ों पे देख करके trade करता हूँ, ठीक है।
अब आता है, आपको मैंने हमेशा बोला है कि एक बार ब्रेकआउट करेगा, ब्रेकआउट करेगा और फिर रीटेस्ट करेगा। मैं आपको ऑलरेडी पहले ही बता चुका हूँ, राइट। टेंथ हमारा पार्ट है इसमें। शेयर ऊपर आएगा, पहले ऐसे गया, ऐसे गया, ऐसे गया, ब्रेक किया, दोबारा रीटेस्ट किया and then breakout. Same चीज़ इसमें था, head shoulder, sorry head right left shoulder, head right shoulder, back test and then down. देखो left shoulder, head, right shoulder, down, then touch, retest and then down, right. तो ये समझ में आ गया कि हमेशा ब्रेक के बाद में आपको रुकना है, ब्रेकआउट लेते ही आपको trade नहीं करना है। ब्रेकआउट लेने के बाद में जब आपका शेयर दोबारा उसी लेवल जहां से ब्रेकआउट किया उसी लेवल पे वापस आए, उसके बाद आपको करना है। ये बहुत सिंपल होता है, आपने लेवल्स बनाओ, सपोर्ट रेसिस्टेंट बना लिया, जैसे अगर ऊपर, अ, स-, अ, तोड़ा, तोड़ने के बाद में थोड़ा दोबारा नीचे आएगा, जब ये ऊपर जाने की कोशिश करे ना, ये टाइम होता है आपको बाय करने का, ठीक है, ये चीज़। अब क्या होता है ना, कभी कभार हम इस लेवल्स को ना, इन लेवल्स को फिबोनाची रिट्रेसमेंट से भी फाइंड आउट करते हैं। अब देखो ये वही चीज़ है, ये रेड लाइन दिख रही है आपको, ये वाली first line and second line, right. तो मैं आपके लिए यहाँ मार्कर यूज़ कर लेता हूँ ब्लैक, राइट, तो आपको ईजिली समझ में आएगा। Left shoulder, head, right shoulder, then back test and then down, ये तो आपको पता है। बट इसके अकॉर्डिंग मैंने आपको हमेशा बताया, अगर आपको नहीं पता कि फिबोनाची रिट्रेसमेंट कैसे यूज़ करते हैं तो आई बटन में फिबोनाची रिट्रेसमेंट की वीडियो अगर नहीं होगी तो गाइस सॉरी, आप मेरे चैनल पे जाकर के एक बार सर्च भी करेंगे फिबोनाची रिट्रेसमेंट है, फिबो, अ, रिट्रेसमेंट स्ट्रेटेजी, तो आपको प्राइस एक्शन Strategies में मिल जाएंगे, राइट। ये देखो हंड्रेड परसेंट से सेवेंटी एट तक रिट्रीट किया, वापस गया सिक्सटी वन पे आया, देखो सिक्सटी वन का लेवल देख रहे हो आप, वापस गया सिक्सटी वन पे, दोबारा सिक्सटी वन के दोबारा, जैसे सिक्सटी वन को ब्रेकआउट करें आप लेवल लो, कहाँ तक प्रॉफिट रखना है, एटलीस्ट आप रख सकते हो अपना कम से कम फिफ्टी परसेंट से या थर्टी एट परसेंट तक आप लेके जा सकते हो इस शेयर को, राइट। तो उधर तक आप रख सकते हो। तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट से भी आप इस लेवल्स को फाइंड आउट कर सकते हो, right. And finally guys I think आपने बहुत इंजॉय किया होगा इस, इस वीडियो को, क्योंकि आपने काफ़ी अच्छे पैटर्न्स पढ़े और काफ़ी अच्छे पैटर्न्स मैंने आपको समझाने की पूरी पूरी कोशिश करी। आने वाले टाइम पे मैं इनके थोड़े से हाई लेवल पे और लाइव मार्केट में भी टेस्ट करके दिखाऊंगा कि इंट्राडे अगर करते हो तो ये वाले लेवल्स आपको मिलते हैं या नहीं मिलते। अगर मिलते तो कैसे trade करना चाहिए, अगर trade करना चाहिए, हम trade करेंगे नहीं करेंगे डिफरेंट थिंग, बट आपको मैं लाइव मार्केट में ज़रूर दिखाऊंगा, ठीक है। तो thank you so much guys to watching this video. Don't forget to subscribe our channel day trader for beginners DT4B। And आप देख सकते हो गाइस हमने बहुत मेहनत की आपके लिए, तो आप थोड़ी सी मेहनत कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करिए अगर क्वेश्चन है तो। अगर और भी अगर कुछ है तो आप क्या बोलते हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्लीज़, uh, क्लिक जरूर करें। Thank you so much guys to watching our video.